जब भी आपका हौसला आसमान तक जाएगा, जब भी आपका हौसला आसमान तक जाएगा, याद रखना कोई ना कोई आपके पंख काटने जरूर आएगा। बहुत से कैंडिडेट जुड़े हैं जिनके कमेंट हम लेंगे, लेकिन थोड़ा उन्हें वेट करना होगा, ठीक है। तो आज आपका ये सेशन जो है वो लाइव नंबर एट है। यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, आपको क्लियर हो रहा होगा। आपका टॉपिक जो चल रहा है इस समय वो नंबर सिस्टम चल रहा है। नंबर सिस्टम के अंदर आप यूनिक डिजिट पढ़ रहे हैं, यानी इकाई अंक। क्या मैं सही बोल रहा हूं? यही है ना? अब देखिए, इकाई अंक में सिंपल वाले नंबर तो हो गए थे, आज ये पूरा हो रहा है, खत्म हो रहा है इकाई अंक। इकाई अंक खत्म हो गया, बस थोड़ा सा क्वेश्चन अभ्यास प्रश्न के लिए देंगे, बस ये खत्म हो चुका है। अब हम पढ़ेंगे क्या, एक नया इसी में पॉइंट पढ़ेंगे, योग पर आधारित प्रश्न। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको स्ट्रक्चर बताया था नंबर सिस्टम को कैसे कैसे पढ़ना है, तो उसमें का आपका थर्ड पॉइंट शायद चल रहा था ना। तो कुछ क्वेश्चन अभ्यास वाले आप ले लीजिए। पहला क्वेश्चन है टू वन फाइव, इसकी जो पावर है वो है मेरे भाई फोर्टी फाइव, और इसके बगल में फैक्टोरियल का चिन्ह लगा है। में इकाई अंक क्या होगा? ओनली फॉर प्रैक्टिस है ये। इकाई अंक क्या होगा आप लोग मुझे बताओ। ये ऑप्शन है आपके सामने, वन जीरो फाइव या थ्री। आप कमेंट करोगे फर्स्ट ए या फर्स्ट बी ऐसे या फर्स्ट सी, इस तरीके से। आलोक पाल, चंचल प्रजापति, मोहित, मनु सिंह, पूनम शुक्ला, विकास चौधरी, अश्विनी कुमार, दुर्गेश कुमार, रजनीश कुमार यादव, पंकज, शालिनी यादव, शिव कुमार, अंजलि, आलोक, कविता शर्मा। हाँ, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है, सारे कमेंट तो पढ़ना पॉसिबल नहीं है। चलिए टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीजें आपने बचपन में ही सीखा है, बहुत छोटे थे तभी से आप इसे पढ़ रहे हो। हम्म, ये सब मस्त है, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, not problem. आओ चलो देखो साथी मेरे, मैंने आपको बताया था ये बहुत ही आसान फंडा, अगर आपको याद है कि अगर दी गई घात फैक्टोरियल में है और वो चार से अधिक है, ऐसे बताया था ना कि दी गई घात अगर फैक्टोरियल में है और वो चार या चार से अधिक है, कुछ भी हो मतलब, ठीक है, तो वो हमेशा फोर से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगी।
बोलो, बताया था ना? बताया था। तो अगर ये फैक्टोरियल 45 को हम देखें, इसका मान फाइनल में निकालेंगे तो जो आएगा वो चार से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, मतलब जीरो शेषफल आएगा। ये मैंने स्टार्टिंग में रूल बताया था, अगर आपने देखा होगा। और जब अगर किसी भी नंबर की जो पावर है वो जीरो आएगी, ये आपको बताया था, तो उसे चार से रिप्लेस कर लिया जाता है, ठीक है। और हमें पूरे नंबर से कोई मतलब नहीं, हमें सिर्फ लास्ट वाली गिनती से मतलब है, यानी पांच की घात जो है जीरो, या इससे हम कर लेंगे पांच घात चार। जैसे मैंने कहा था कि अगर आप किसी घर में लड़की या लड़का किसी से शादी करने जा रहे हैं तो आपको सिर्फ उसी एक से मतलब होना चाहिए, उसके दादा कितने अच्छे थे या कितने अच्छे हैं इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। जमाना बदल चुका है, है ना। हमारे दादा किसान थे तब भी हम आईएएस हो सकते हैं, समझ रहे हो ना। हमारे पापा अगर रिक्शा चलाते हैं तब भी हम एक बड़ी कंपनी के मालिक हो सकते हैं। तो उसको देख करके कोई निर्णय ना लें, देखें उसको जिसमें आपकी उम्मीदें हैं। तो उसी तरह से मैंने इसमें बताया था कि आपको ये पूरे नंबर नहीं देखना है, कुछ भी हो, इसके आगे कुछ भी लिख सकते हो, कोई मतलब नहीं, सिर्फ लास्ट अंक से मतलब है, यही बताया था ना। तो इसकी घात चार। और ये भी आपको बताया था अगर याद हो कि जीरो वन फाइव और सिक्स, इसकी घात कुछ भी लगा दो, इसकी घात कुछ भी लगा दो, इनका जो इकाई अंक है हमेशा वही आता है। जैसे अगर पांच की घात हम अगर एक सौ इक्यावन करेंगे तब भी इकाई अंक पांच ही आएगा, करके देख लेना। अगर छह की घात हम मान लो कि आ, ये इतना कुछ भी कर दिए, इतनी बड़ी घात, तब भी इसका इकाई अंक छह ही आएगा, ये याद रखना, ये फैक्ट है। अश्वनी समझ में आ रहा है? कविता शर्मा ठीक है, कोई बात नहीं, चलिए बात समझ में आ गई सभी को ना। तो इस तरह से आपका इसका जो आंसर क्या होगा भैया, हम्म मैं बताता हूं फाइनल में। देखो इसकी घात जब चार करोगे तो या कुछ भी कर लो आंसर पांच आएगा, कुल मिला के मान लो, समझ रहे हो। पांच की घात चार करोगे तो पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस को जब पांच से गुणा करोगे तो हमें लगता है कि छह सौ कितना आएगा, छह सौ पच्चीस आएगा क्या? इसका करेक्ट आंसर कुल मिला के फाइव आएगा। वो कुछ भी आए उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमें तो सिर्फ इकाई अंक याद करना है, यूनिक डिजिट। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर इसी पर आधारित हम आगे बढ़ें, ध्यान दीजिएगा बहुत सारे क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा मगर प्यार से, सेवन वन फोर इसकी पावर है मेरे भाई फैक्टोरियल टू वन वन, ये वन वन है, दो सौ ग्यारह है, इसमें इकाई अंक क्या होगा? ऑप्शन में थोड़ा सा चेंजिंग कर लो, अगर सेकंड क्वेश्चन का सी नंबर सही है तो आप टू सी लिखोगे, अगर डी सही है तो टू डी लिखोगे। रिंकू जी बताओ भाई, अमन कुमार जवाब दीजिए फटाफट। SUPER TET अगर आपको देना है, जितने टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं पूरी गारंटी के साथ, अगर आपने सारे कॉन्सेप्ट सीख लिए कोई आपको रोक नहीं सकता है, पूरा चैलेंज के साथ। ये वीडियो बाद में भी पड़ा रहेगा चैनल पे, आके देख लेना, इसी में से सब आएगा। सारे कंसेप्ट जब आप घोल के पी जाओगे तो बाहर से तो आएगा नहीं। बहुत आसान है, इसका आंसर हो जाएगा छह, यानी टू का सी सही है। रजनीश कुमार बिल्कुल सही जवाब, ठीक है रजनीश, वेरी गुड। इसको बताना पड़ेगा क्या? नहीं बताना पड़ेगा ना? क्यों मेरे भाई, मैंने आपको बताया था कि अगर फैक्टोरियल में जो घात है वो अगर चार या चार से बड़ी है तो हमेशा जब उसे आप फोर से डिवाइड करोगे तो जीरो शेषफल आएगा। आप कहोगे ये फोर से डिवाइड करने वाला कौन सा लोचा है? तो जो कैंडिडेट शुरू से क्लास देख रहे हैं उनको नियम पता होगा कि जब हम इकाई अंक निकालते हैं तो बड़ी अगर घात दी गई है कुछ भी है तो उसे पहले चार से भाग करते हैं, जो शेषफल आता है उस शेषफल को दी गई संख्या के इकाई अंक की घात बना लेते हैं और फिर इस तरह से वो छोटा हो जाता है और हम वहां से आसानी से निकाल लेते हैं। तो जब कोई गिनती फैक्टोरियल में होती है जो कि चार या चार से बड़ी है तब उसको चार से भाग करने पे हमेशा जीरो शेषफल आता है। क्यों आता है, कैसे आता है, मैं पीछे पढ़ा चुका हूं। और जब अगर जीरो शेषफल आता है तो जीरो की जगह चार कर दिया जाता है, मतलब चार से रिप्लेस कर लेते हैं। तो इस तरह से अगर इस नियम के अकॉर्डिंग बढ़ेंगे तो इसकी पावर फोर आएगी फाइनल में। तो फोर का मतलब यही होता है, चार चौक सोलह चौका चौसठ, और चौसठ चौका हमको कोई मतलब नहीं, चौसठ चौका का होता है ये चौसठ गुणा चार ना, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है तो सिर्फ इनसे है, हा? बस इन्हीं से मतलब है हमें। तो फोर फोर जा सिक्सटीन आएगा, यानी छह इकाई अंक आएगा बस, चौसठ का गुणा करना नहीं है हमें, तो मतलब है बस सिर्फ तुमसे। रोली समझ में आया, निधि कुमारी, रोहित, गुलशन, सबको आया? एक बार यस बोलिए और सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। फटाफट लाइक करें, आप भी अपने कर्तव्यों को समझें, ठीक है ना भैया? आगे बढ़ जाएं फिर हम लोग फटाफट, सभी कर लेंगे। और अभ्यास से प्रश्न करवाया जाए, हमारी कोशिश है जितना पढ़ो ना एकदम चाट डालो उसको, खत्म कर दो चाट चाट के। जैसे लॉलीपॉप खाए हो कभी? बच्चे थे तो खाए होंगे, अब तो बड़े हो गए, अब तो पता नहीं क्या क्या खाते हैं। चलो देखो, तीन सौ छिहत्तर का घात अठहत्तर करो, तीन सौ छिहत्तर सेवेंटी एट। चलो इसमें अगर आपको इकाई अंक फाइंड करनी है तो क्या आएगा? ऑप्शन को मैं अगर ऐसे ही रहने दूं तब थ्री में अगर ए सही है तो आप थ्री ए बताओगे, अगर बी सही है तो आप थ्री बी लिखोगे, ऐसे ही। शिव पूजन समझ में आ रहा है? प्रतिभा देवी, प्रतिमा देवी, हाँ सबको आ रहा है तो एक बार बोलो यस आ रहा है, बोल दो एक बार फटाफट। हम्म चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। प्राची कुमारी ठीक है, अभिनव सिंह, अंकित, निधि, अश्वनी, इसका भी आंसर छह आएगा। देखो कैसे छह आएगा भाई, सिंपल सी बात है। इसमें जो इकाइया अंक है ना चाचा लोग, वो छह है, इकाई अंक क्या है, छह है। और मैंने आपको बताया था कि ये देखो फैक्टोरियल में 78 है, इसे चार से भाग करोगे तो शेषफल जीरो आएगा। ये मैं पहले कंसेप्ट सिखा चुका हूं। और जब शेषफल जीरो आएगा तो उसको हमेशा चार से बदल देते हैं, ये भी तुम सीखे हो। और ये भी आप सीखे हो कि जीरो वन फाइव सिक्स इनकी घात कुछ भी लगा दो, कुछ भी लगा दो, इनका इकाई अंक वही गिनती आती है। ये मतलब एकदम जिसे बोलते हैं ना, हिकना हो चुके हैं। सुने होंगे आप लोग, कितने लोग जानते हैं हिकना का मतलब? हिकना ये लैंग्वेज ऐसे है, मैंने बचपन में सुना था। आप पहले बताओ तो हम बताएंगे इसका मतलब हमारी समझ में क्या है। देखिए जैसे वन, वन की पावर मेरे भाई कुछ भी कर दो आप, हमेशा इसका जो मान है वो कुछ भी आएगा। वैसे तो ये फैक्ट है कि वन ही आएगा, लेकिन इसमें एक फैक्ट ये भी है कि इसका जो यूनिक डिजिट है हमेशा वन आएगा। इस तरह से अगर फाइव की पावर हम कुछ भी कर दें, कुछ भी कर लो, कितना बड़ा भी कर लो, इसका जो इकाई अंक है वो हमेशा पांच ही आएगा। छह में भी ऐसे है, इन चारों के साथ ऐसे ही कंडीशन है। बेटा देखो बार बार कमेंट करने से ऐसा नहीं कि मैं तुम्हारा कमेंट पढ़ लूंगा मेरे भाई, ठीक है। आप नीचे नंबर दिया गया उन पे संपर्क करिए, कोई भी इंक्वायरी है। आप सोचो यहाँ कॉपी पेस्ट करके हम तहलका मचाएंगे तो यहाँ पे सीधा ब्लॉक हो जाते हैं चुप्पे से, ठीक है। नीचे नंबर है स्क्रीन पर, उस पर संपर्क करिए, इंक्वायरी करिए, कुछ भी जो भी पूछना है। अगला next question, next question one eight nine कर लो, फोर नंबर वन एट नाइन, इसकी पावर है टू टू फाइव।
टू टू फाइव इसका जो इकाई अंक है वो क्या आएगा बताओ, इसी में से सही है कोई, फटाफट बोलिए, जल्दी करिए। What is the unique digit for this question? बहुत आसान है। देखिए मैं अभ्यास प्रश्न इसलिए थोड़े सारे करवा दे रहा हूं प्रैक्टिस वाले, जिससे कि आपको आसानी हो। सही कर रहा हूं कि नहीं मैं बता दीजिए, अगर ये गलत है किसी नियम के अकॉर्डिंग तो ना बताऊं मैं अभ्यास प्रश्न।
What is the unique digit for this question?
Rajneesh Yadav, ठीक है Rajneesh. Ankit, in, mister Indian hacker, बिल्कुल मिस्टर इंडियन आपका सही है, इसका आंसर वन आएगा। देखो सिंपल सी बात है, इसका आंसर वन आएगा। वन काहे को आएगा? देखो भाई सिंपल सी बात यह है कि नाइन का पावर आप करोगे जीरो, जीरो काहे करोगे? क्योंकि जब इसको चार से भाग करोगे फैक्टोरियल 225 है तो जीरो शेषफल आएगा। याद रहे अगर 225 को चार से भाग करोगे तब जीरो शेषफल नहीं आएगा, ये याद रखना। लेकिन अगर फैक्टोरियल है ऐसे ऐसे तब जीरो शेषफल आएगा। ये फैक्टोरियल का चिन्ह लगा रहना चाहिए। कविता जी पीछे का क्लास देखिए, आप पीछे का क्लास देखिए। तो अगर नाइन का पावर जीरो आएगी तो ये भी रूल मैं पढ़ा चुका हूं कि उसको चार से चेंज कर लोगे फोर से, तो जब फोर से रिप्लेस करोगे तो ये नाइन का पावर फोर हो जाएगा, और नाइन का पावर फोर का मतलब यही होता है, क्यों भैया यही होता है ना। सिंपल सा है, हमें यूनिक डिजिट फाइंड करना है, इसको कर लो 81 इंटू एट्टी वन आएगा। भाई साहब हमें इतना गुणा करके काहे को टेंशन लेना, 81 का इसमें गुणा करोगे लास्ट में वन आएगा ना, हमें ये वन आंसर आ गया, बस पूरा गुणा करना ही नहीं है। या फिर एक आसान तरीका और है, इनके लास्ट लास्ट अंक को गुणा करते हैं, वन का वन में कर लो तब भी वन आया।
81 का इसमें गुणा करोगे लास्ट में वन आएगा ना, हमें ये वन आंसर आ गया बस।
सबको समझ में आया? किसी को कोई डाउट तो एक बार जल्दी से बोलिए यस, नहीं डाउट है तो आगे बढ़ते हैं,
वन का वन में कर लो तभी वन आएगा।
कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को, एकदम मस्त चल रहा है सब कुछ, आगे बढ़े।
ठीक है, मस्त है। तो इस तरह से आप सारे क्वेश्चन कर ले जाएँगे। अब हम इसमें आपको थोड़ा सा टॉपिक चेंज कर देते हैं कुछ होमवर्क के साथ। होमवर्क दे रहे हैं, उन्हें नोट करिए फटाफट। घर से करना चाहे दुआरे करना, कहीं भी करना, लेकिन करना जरूर। फाइंड द यूनिक डिजिट, इकाई अंक बताइए। क्वेश्चन लिखो, एक हजार उनसठ चौंतीस इक्यावन बहत्तर उनसठ अठारह सत्तानवे। फैक्टोरियल लगा लेना लास्ट में, फैक्टोरियल। अठारह पाँच सौ बत्तीस। ये सभी होमवर्क हैं, याद रखना, इन्हें घर से आप लोगों को ट्राई करना है, ठीक है। विनय, समझने की कोशिश कर लो बच्चा। आ, अगला लिखो, पंद्रह सौ अट्ठानबे तीन सौ पच्चीस, एफ नंबर तिरालीस इक्कीस। ये सभी होमवर्क हैं आप लोगों के लिए। हाँ आरती जी बिल्कुल आएगा, ये सभी एग्जाम के लिए आएगा, ऐसा नहीं किसी एक एग्जाम में ही आता है। नंबर सिस्टम सभी परीक्षा में आता है, और जिसमें भी संख्या पद्धति आती है मीन्स नंबर सिस्टम, ये उन सब के लिए है। आप ये मत सोचो कि किसी एक के लिए, बशर्ते ये टारगेट जो है वो सुपर टेट के लिए।
इनको आप घर से करोगे। सभी एक बार बोलिए यस, कर ले जाएँगे आप लोग। जल्दी से बताओ भाई, यस सभी कर लेंगे जितने भी हमारे साथी हैं, पक्का कर लोगे? बोल दो, काहे शर्मा रहे हो? स्क्रीन पर एक क्वेश्चन भी आ रहा है, क्या आपको पता है क्लास का टाइम रात आठ बजे है डेली? और रात को आठ बजे जुड़ जाया करो जस्ट लाइव, देर मत किया करो, बाद में देखते हो तो डाउट वगैरह नहीं हो पाते आपके क्लियर। जल्दी करिए, मैं इसको मिटा रहा हूं।
क्या आपको पता है क्लास का टाइम रात आठ?
सबको समझ में आया तो एक बार यस बोलिए, नहीं आया तो नो, कुछ ना कुछ बोलिए। मिटा रहा हूं मैं। अब अगला हेडिंग डालिए, एक नया टॉपिक। ये टॉपिक खत्म हुआ यूनिक डिजिट, अब सम फाइंड करना है नेचुरल नंबर के। हेडिंग डालिए, नेक्स्ट हेडिंग लिखिए, योग पर आधारित प्रश्न। योग पर आधारित प्रश्न, ये आपको पॉइंट मैंने करवाया था, याद करो। योग पर, योग का मतलब वो योगा नहीं, ये वाला योग मतलब सम, जोड़ वाला, ठीक है। सुनो, योग पर आधारित प्रश्न में भी पहला प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आधारित, इसमें लिखो फर्स्ट पॉइंट, प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न, प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न, ठीक है। अब इसमें दो पार्ट हो जाएगा, पहला जब योग ज्ञात हो, दूसरा जब योग ज्ञात करना हो, ठीक है। तो पहले हम लिखेंगे जब योग ज्ञात करना हो, इनके दो पार्ट करो, जब योग ज्ञात करना हो, दूसरा पार्ट कर लो जब योग ज्ञात हो। विशाल सिंह बाबू नीचे नंबर चल रहा है, उस पर संपर्क करो और PVR study 3.0 channel subscribe करो। कक्षा 9 और 10, 11, 12 के बच्चे PVR study 3.0 channel subscribe करें, इनको वहीं पे क्लास मिलेगी। ये नंबर है, इस पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं।
कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह के बच्चे PVR study three point zero channel subscribe करें, इनको वहीं पे क्लास मिलेगी।
हो गया ये पॉइंट। अब चलिए देखिए, इसमें समझिए, इसमें मैं आपको कुछ फार्मूले बता रहा हूं, उनको मैं थोड़ा शॉर्टकट करवाऊंगा। फिर लिखिए योग बराबर, ये भाई बहुत तहलका मचा देते हैं, योग बराबर या ना पान टू, और फिर क्या करोगे, two A plus N minus one, अभी बता रहा हूं, पहले लिख लो तब, इंटू डी। ये आपका जो है बाय डिफॉल्ट फार्मूला होता है जो हर कोई यूज करता है। इसमें हम थोड़ा सा अपडेट करेंगे, थोड़ा सा अपडेट क्या करेंगे देखो, समझते चलो। इसे टू ए को हम ए प्लस ए कर सकते हैं, बोलो भैया हो बाबू हो, टू ए को हम ए प्लस ए कर सकता हूं ना, एक बार बोलो यस या नो। यस। जैसे अगर मान लो पांच ए होता तो इसे हम ए धन ए ऐसा कर सकता था ना पांच बार। हम्म, तो सुनो, अब सुनो, इसे ए प्लस ए ब्रैकेट में N minus one into D. अगर आपने पहले से कभी कुछ पढ़ा है मैथ में तो आपको ये समझ में आ रहा होगा। अब देखो यहाँ पे एक चीज समझो, इसको मैं ऐसा कर सकता हूं, ए प्लस एल, ठीक है, और इंटू आप इसमें डी भी कर सकते हो कि नहीं। हम्म, कुल पद मतलब ये आपका क्या हो गया, फार्मूला बन गया। बोलो ये फार्मूला सही है कि नहीं, योग बराबर। एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बताओ, मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, एक मिनट रुको, मेरा थोड़ा कुछ प्रोसेसिंग कर रहा है, मैं देखना चाहता हूं कि इसमें क्यों ऐसा कर रहा है ये। इसको नोट करिए, इसमें अगर कुछ छूटा है तो मैं अभी क्लियर कर रहा हूं, थोड़ा सा मैं चेक करूं कि चल रहा है कि नहीं है।
एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बताओ, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ। एक मिनट रुको, मेरा थोड़ा कुछ प्रोसेसिंग कर रहा है, मैं देखना चाहता हूँ इसमें क्यों ऐसा कर रहा है। इसको नोट करिए, इसमें अगर कुछ छूटा है तो मैं भी क्लियर कर रहा हूँ, थोड़ा सा मैं चेक करूँ कि चल रहा है कि नहीं है।
थोड़ा सा रुकना है आप लोग, ये बताओ चल रहा है, चल रहा है कि नहीं?
थोड़ा सा रुकना, आप लोग ये बताओ चल रहा है, चल रहा है कि नहीं?
हाँ यल कैसे आया बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ, सुनिए बता रहा हूँ। देखो बच्चा, एक चीज आप जानते हो कि जो यहाँ पे लिखो ब्रैकेट में, चूंकि यल बराबर होता है a plus n minus one into D, ये सूत्र होता है, ये आपका एक फार्मूला होता है। तो मैंने क्या किया, इतने की जगह पर उसको कर दिया, ठीक है, ये आपका सूत्र हो गया योग बराबर। ये आपका शॉर्टकट वाला फार्मूला हो गया, ऊपर वाला भी आप डिटेल में लगा सकते हो, लेकिन जो हम लोग करने जा रहे हैं उसमें यही शॉर्टकट वाला लगेगा। तो योग बराबर आप इसको चुपके से लगा सकते हो।
ये आपका शॉर्टकट वाला फार्मूला हो गया, ऊपर वाला भी आप डिटेल में लगा सकते हो, लेकिन जो हम लोग करने जा रहे हैं उसमें यही शॉर्टकट वाला लगेगा।
आगे बढ़े, अब इसको लिख लीजिए। इसको अगर आप
तो बराबर आप इसको
अपनी भाषा में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, लिखिए। अपनी भाषा में कैसे लिखोगे, लिखिए। नीचे दिख रहा है क्या? नहीं ना, इसको यहाँ मैं लिखवा देता हूं, इधर साइड में लिख लो। इसी सूत्र को योग बराबर प्रथम पद प्लस अंतिम पद, ये अलग सूत्र है, याद रखना, इसको ऊपर वाली लाइन से मत जोड़ना। एक मिनट मैं प्रीव्यू देख लूं कहां तक दिख रहा है, समझने की कोशिश करिए।
प्रथम पद प्लस
जल्दी लिखो फटाफट भैया, इसको लिखो जल्दी से। प्रथम पद प्लस अंतिम पद अपान टू इंटू कुल पद, मतलब टोटल टर्म्स। ओके, ये सूत्र हो गए। चाहे तो ये यूज करिए, चाहे ये, दोनों का मतलब एक हुआ। इसको छापिए, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए, जल्दी करें, स्क्रीनशॉट ले लें, मैं हट रहा हूं आगे से। ये आपका सूत्र था मेन, इसको मैंने यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन किया बस। बहुत जल्दी करें, अभी दस बजे अगली क्लास, सॉरी नौ बजे अगली क्लास भी है।
आगे से ये आप सूत्र था मेन, इसको मैंने यहाँ पे डिटेल में किया।
शालिनी यादव आ रहा कुछ समझ में? यन पदों का योग, हाँ ये चीज तो बताया नहीं, वो भी बता देता हूँ, सही बोल रही है। यहाँ पे लिख लो नीचे समझने के लिए, जहां ए बराबर प्रथम पद, यल बराबर अंतिम पद, ठीक है, और क्या था डी, एन भी है ना, एन बराबर लिखो, यहाँ पर आप सर्वांतर भी कर सकते हो, किसको, डी सर्वांतर है, लेकिन यहाँ पे डी तो हट गया है, हाँ यहाँ पे डी सर्वांतर है, डिफरेंस। एन क्या है, कुल योग, ठीक है, एन बराबर क्या है, कुल पद, ठीक है, जहां हम सूत्र लिखवा रहे हैं जिस उद्देश्य से, उसका मतलब समझिए, तो एन बराबर आपका है कुल पद। बाकी एन का मतलब अलग अलग सूत्र में अलग अलग होता है, जहां जैसे अभी इसका कुछ अलग अगर सूत्र हम ये वाला यूज करते हैं, यहाँ पर आप पदों की संख्या भी लगाते हो, ठीक है, लेकिन यहाँ और यहाँ जो है अलग है, ठीक है, या फिर इसे ऐसे भी कर सकते हो, पदों की संख्या, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसको प्रयोग करोगे। अगर पदों की संख्या के अकॉर्डिंग क्वेश्चन है तो आप एन को वो मानोगे, कुल पद, ऐसा कुछ रहता है। तो ऐसे कैसे अलग अलग होगा सूत्र, अभी सवाल कराएंगे तो क्लियर हो जाएगा,
या फिर इसे ऐसे भी कर सकते हो, पदों
क्वेश्चन कराएंगे तो क्लियर हो जाएगा। चलो तो इसको मिटाते हैं अब फिर कुछ, हाँ एक चीज और समझिए कि ये सूत्र किस किस संख्याओं में या किस किस तरह के प्रश्न में लगेगा, वो भी लिखिए। पहला ऊपर हेडिंग लिखिए, उपरोक्त सूत्र निम्न प्रकार के प्रश्नों के लिए होगा। उपरोक्त सूत्र निम्न प्रकार के प्रश्नों के लिए उपयोगी होगा।
लिखिए पहला, समांतर श्रेणी वाली संख्याओं के लिए, दूसरा प्राकृतिक संख्याओं के लिए, यानी प्राकृतिक संख्याओं पर आधारित जो क्वेश्चन होंगे उनके लिए, ठीक है। सम संख्याओं के लिए, और अगला विषम भी और गुणज संख्या के लिए। गुणज संख्या मतलब जो किसी का भी गुणज हो, जैसे मान लो पंद्रह, तीस, पैतालीस, साठ डॉट के लिए। और।
क्या मेरी आवाज़ आने लगी? यार ये बैटरी चार्ज नहीं थी, थोड़ा सा रुक जाओ, आ रही होगी मुझे लग रहा है, पूरा उम्मीद है। हर्षित, आरती, सिमरन, वॉइस क्लियर हुई? बैटरी खत्म हो गई थी। चलो आप लोग कमेंट भी देखा करो साथ साथ में। तो ये हो गया, आप क्वेश्चन लिखिए, कुछ एग्जाम्पल लिखिए तो फिर सब क्लियर हो जाए। लिखिए, प्रथम 190 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए। प्रथम 190 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए। जो बहुत सारी ऐसी महान आत्माएँ हैं वो ऑप्शन देख लें। इसमें से कौन से ऑप्शन सही है? प्रियंका देवी, आफ्ताब, नैन्सी, आरती अवस्थी, हर्षित। देखो सिंपल है, मैंने अभी सूत्र लिखवाया ना, A plus L upon two और इंटू कुल पद। तो कर लो भैया, ए मतलब प्रथम पद, तो प्रथम 190 क्रमागत प्राकृतिक संख्या का मतलब यह हुआ मेरे भाई 1 से लेकर के ऐसे 190 तक। तो प्रथम पद क्या है? 1 है। अंतिम पद क्या है? 190 है, बटा दो इंटू कुल पद कितना है? 190 है क्या? 190 के बाद बोल रहा है तो टोटल 190 ही तो है। इनको दो से आप काट सकते हो, दो नौ अठारह, दो पंचे दस, ये 191 आएगा, जुड़ जाएगा इंटू 95। इनका मल्टीपल करोगे तो 18145 आएगा ये आंसर।
इनको दो से आप काट सकते हो।
सबको समझ में आया? जी प्रयागराज से क्लास चलती है, वैसे हम सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश से हैं। किसी का कोई डाउट है तो बताएं। देखिए जब क्लास चलती है तो हम सबके कमेंट नहीं ले सकते हैं। संडे को हम लाइव करते हैं जिसमें बातचीत करते हैं, तो संडे को रात नौ बजे आप लाइव आओ, हम खूब बातचीत करेंगे, एकदम बकैती वाली क्लास, बिंदास। लेकिन डेली क्लास में बातचीत हमेशा पॉसिबल नहीं है। क्वेश्चन है, प्रथम 120 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। प्रथम 120 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। कितने लोग कर लेंगे? एक बार हाथ उठाओ तो भाई, फटाफट कर लोगे? कौन कौन कर लेगा? ईमानदारी से बोलना, झूठ नहीं बोलना। इसी तरह का क्वेश्चन था कि प्रथम 190 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए था, इस पर आप कर लेंगे, ठीक है। दुर्गेश कमेंट आ रहा, Simran, one tap gaming, Sunil Patel, JP gaming, Sonam, Raunak, Sunita Singh, Nidhi Kumari, Simran, Roli, Ajay, Pranjal, Priyanka Singh, Mohini Shukla और भी तमाम बच्चे हैं, तो सबका नाम लेना पॉसिबल है नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे क्वेश्चन तो हैं जो जीरो से मतलब प्रथम का मतलब शुरू से ही स्टार्ट हो रहे हैं, यानी अगर हम इनका थोड़ा सा ट्रेलर आपको दिखाएं तो one two three dot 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 एक सौ बीस, ये ऐसे हैं, हमें इसका सम फाइंड करना है। लेकिन अब थोड़ा अगर क्वेश्चन अलग हो जाए तब, थोड़ा टाइप अलग हो जाए तो लिखो नेक्स्ट टाइप में, जब गिनती बीच से शुरू हो तब उनका योग निकालने में थोड़ा सा लोचा होता है। कैसे देखो क्वेश्चन सुनिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है। आ, अगर ये छप्पन से शुरू होता है, नीचे लिखो भैया जिससे थोड़ा सा हाथ पैर मारने की जगह रहे, छप्पन सत्तावन प्लस करते चलो, ठीक है। ये क्या है, क्वेश्चन है, इसका योग निकालना है तो कैसे करोगे?
देखिए इसमें एक चीज है, वो क्या है, इसमें जो नंबर है वो 56 से शुरू हो रहा है, तो 56 से शुरू होने का मतलब क्या है कि वन से स्टार्ट नहीं है। सूत्र आप लगा रहे थे अब तक कौन सा, योग बराबर प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो और गुणे कुल पद, यही लगा रहे थे ना। तो चलो कर लो, लिखिए योग बराबर प्रथम पद, मैं पहला क्वेश्चन लिखवा दे रहा हूं, बार बार सूत्र नहीं लिखूंगा, अंतिम पद बटे दो कुल पद। देखो भैया यहां पर प्रथम पद क्या है मेरे भाई, 56 है, अंतिम पद बात करें 230 है, और कुल पद का लोचा फंस जाएगा। क्यों? कुछ लोग कह रहे होंगे कि कुल पद तो 230 है, नहीं चाचा नहीं है, 230 नहीं है। काहे को? काहे को ये 56 से ही शुरू हो रहा था, तो इसमें से 55 पद स्टार्टिंग के तो है ही नहीं यहां पर, ये है नहीं। तो कुल पद के लिए क्या करेंगे हम, लास्ट वाले पद से 230 से 55 को घटा लोगे, क्योंकि इतना कम है उसमें, तो जो आएगा वो होगा आपका टोटल पद, वो होगा यानी 175 होगा मेरे भाई। तो यहाँ पे 175 रखोगे, इनको जोड़ लीजिए, 30 इसमें जोड़ोगे तो 86 आएगा ना, जोड़ के देखो 286 अपान टू, सही से लिख लो, इंटू 175, इनको काट दीजिए आप, डिवाइड कर दीजिए, सिंप्लीफाई, दो एक कम दो, दो चौक आठ, दो तिहाई छह, one four three into one seven five. Final में आप करोगे twenty five zero twenty five, ये आंसर। बोलो सबको समझ में आया एक बार? यस। रिक्की गुप्ता, आकाश सिंह, एक बार बोलो सबको आया? यस। सभी को समझ में आया तो सभी साथी सेशन को लाइक करें, तुरंत देर ना करें, ईमानदारी से लाइक करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखिएगा, थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा अलग। अगला क्वेश्चन लिखिए, पंद्रह के प्रथम तीस गुणजों का योग ज्ञात कीजिए। इसको कर लेना साइड वाला। पंद्रह के प्रथम तीस गुणजों का योग ज्ञात कीजिए।
गुणजों का मतलब मल्टीपल क्या होगा भाई? आ, बखर सिंह कर लोगे? इनका नाम है भखर सिंह भाई, बहुत अच्छा नाम है, खतरनाक है। चलो देखो सिंपल है, पंद्रह के गुणज क्या होता मेरे भाई मेरे बाबू, पहले तो गुणज समझ लो। गुणज जिसको इंग्लिश में मल्टीपल कहते हैं, मतलब पहाड़ा है देसी भाषा में। जैसे कहा जाए कि अगर छह के गुणज लिखो तो छह का पहला गुणज छह, छह दूना बारह दूसरा गुणज, छह त्रिक अठारह तीसरा गुणज, छह चौक चौबीस चौथा गुणज, छह पंचे तीस ये पांचवा गुणज। समझ में आया? जिस भी संख्या का गुणज यानी मल्टीपल बोल रहा है उसी का गुणा कर लेते हैं बस, मतलब उसी का पहाड़ा समझ लो, उसी का टेबल का हो चाचा, समझ में आ रहा ना? चलो अब यहां क्या करेंगे, पंद्रह के प्रथम तीस गुणज की बात कर रहा है तो पहला गुणज पंद्रह, दूसरा तीस, तीसरा पैंतालीस, साठ, डॉट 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 डॉट, तीस गुणज। भाई तीस गुणज का मतलब पंद्रह का गुणा तीस में करेंगे क्योंकि लास्ट वाला तभी निकलेगा। आओ चलो समझो समझो तो तीस लास्ट वाला गुणज हो जाएगा चार सौ पचास। इसका क्या करना है, योग ज्ञात करना है, सम फाइंड करना है, ठीक है। फार्मूला वही लगाओगे जो लगाते आए हो, प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणे कुल पद, टोटल टर्म्स। तो योग बराबर प्रथम पद पंद्रह, अंतिम पद चार सौ पचास बटे दो गुणे कुल पद तो तीस है, कितना तीस ना, तो जोड़ लोगे चार सौ पचास दस चार सौ साठ और ये चार सौ पैंसठ बटा दो गुणे तीस, काट दोगे पंद्रह। भैया पंद्रह का गुणा तो, तो आप कर ही लोगे, पंद्रह पचे पचहत्तर हासिल आया सात, और पंद्रह छक्का नब्बे सात सत्तानबे का सात हासिल आया नौ, और पंद्रह चौका साठ नौ उनहत्तर, ये हो गया आंसर।
साहिल समझ में आया? आशीष बाबू देखो टाइटल थंबनेल लिखा है ना, पढ़ो ना एक बार, पढ़ो एक बार, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। चलो लिख लीजिए फट से अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। अब अलग तरह का थोड़ा क्वेश्चन होगा। देखो भैया अब तक जितने भी प्रश्न थे ना मेरे भाई, उसमें पदों की जो कंडीशन थी वो कंफर्म रहती थी कि पहला पद है ये अंतिम पद है ये पक्का रहता था। लेकिन अब जो क्वेश्चन है उसमें कुल कितने पद हैं ये कुछ क्लियर नहीं रहेगा, कंफ्यूजन वाले रहेंगे। ऐसे भी क्वेश्चन परीक्षा में आ जाते हैं तो लोग खुद कंफ्यूज हो जाते हैं। आइए सुनिए, हेडिंग डालिए पहले, हेडिंग डालिए, स्टार डाल के टाइप लिखिए, जब पदों की संख्या कंफर्म ना हो। आशीष कह रहे हैं मेरा पहला दिन है यार, पहले दिन अगर नई नई बीबी भी ससुराल जाती है ना तो वो भी वहां सब कुछ सीख जाती है। ऐसा नहीं कि उसको कोचिंग भेजते हैं घर की सारी चीजें सीखने के लिए, वो घर ही में सीखती है। तो तुम तो ससुराल थोड़ी आए हो। देखो कंफर्म ना हो, कंफर्म ना हो यानी निश्चित ना हो, ऐसे भी कर सकते हो हिंदी में, ठीक है। किसका किसका पहला दिन है भाई? हम्म, पहला पहला किसका है? पहला पहला में बड़ी तकलीफ होती है हर चीज में। और चलो देखो इधर, जब पदों की संख्या कंफर्म ना हो, समझो क्वेश्चन पहले दिखाएंगे तब समझ में आएगा, लेकिन उसके पहले फार्मूला लिखिए। जो स्टैंडर्ड सूत्र होता है ये तो आपको पता है, A plus N minus one into D, ये सूत्र आपको पता है। यहां से हम पदों की संख्या निकालते हैं। क्या करेंगे, टर्म्स टोटल कितने हैं उनकी संख्या फाइंड करते हैं। तो यहां एल ऐसे रहने दो, इधर से मेरे भाई ए को इधर ले आओ माइनस हो जाएगा, डी इधर गुणा में है यहां आएगा भाग में हो जाएगा, वन इधर माइनस में है इधर प्लस में हो जाएगा, इधर ये चचा अकेले बचेंगे, ये बन जाएगा आपका एक सूत्र। पदों की संख्या निकालने के लिए अंतिम पद को पहले पद से घटाएंगे, अंतिम पद को पहले पद से घटाएंगे, उल्टा काहे को बोल रहा है, अंतिम पद से पहला पद घटाएंगे, अंतिम पद बड़ा होगा, और दो से भाग करके उसमें एक जोड़ देंगे, बस ये तरीका है।
क्वेश्चन लिखिए, नोट करिए। हाँ, तीस अड़तीस छियालीस, साइड में दिख रहा है। चलो क्वेश्चन है तीस अड़तीस छियालीस डॉट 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 एक सौ अट्ठावन का योग ज्ञात करें या इसका योग क्या होगा ये बताना है। समझो अब क्वेश्चन समझिए। कह रहा है कि तीस अड़तीस छियालीस ये ऐसे है, सीरीज है एक, दिख रहा है ना आपको, लास्ट में 158 है, इनका सम फाइंड करना है। अब इसमें पदों की संख्या कंफर्म नहीं है, मतलब ये कि जो लास्ट की गिनती है ये कौन सा पद है ये कंफर्म नहीं है। जैसे देखो ये पहला पद है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, फिर ये एक सौ अट्ठावन चौथा पद है, नहीं पता है ना, कंफर्म नहीं ना। तो चलिए मैं निकाल के पहले तरीका बताता हूं। इस तरह के क्वेश्चन में पदों की संख्या निकाल लेंगे। अंतिम पद यानी 158, ये यल का मान है, माइनस पहला पद यानी 30 बटा दो धन वन बराबर एन। इसमें से घटाओगे मेरे भाई तो क्या आएगा, 128 आएगा क्या? घटा के देखो, 30 घटाओगे 128 आएगा। हम्म, आठ two one upon two plus one equal N, दो से काट दो चौसठ, यानी पैंसठ बराबर एन। मीन्स एन का जो वैल्यू है, पदों की संख्या कितनी आई, 65। सही जा रहा है, कुछ गड़बड़ हो रहा है यार, अरे भाई कुछ गड़बड़ जा रहा है मुझे लग रहा है। एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी, इसको भाग किससे देना है, सार्वांतर से भाग देना है। यहाँ पर जो दो लिखा था, सॉरी एक मिनट, सॉरी, यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये डी है ना, डी मतलब सार्वांतर है। इनमें अड़तीस से तीस घटाओ कितना है, आठ आया ना, छियालीस से अड़तीस घटाओ आठ आया ना, तो यहाँ पर सार्वांतर से भाग देते हैं मेरे भाई, दो से नहीं, सार्वांतर आठ है। एक मिनट रुकना, सत्रह आएगा, टोटल सेवनटीन आएगा। डी क्या है, डिफरेंस है ना, सार्वांतर। 128 8 से भाग करोगे, आठ एक कम आठ, आठ छंग अड़तालीस, सोलह एक सत्रह, यानी टोटल जो पदों की संख्या आई कितना आई, सत्रह, यानी ये जो है सत्रहवां पद है।
कितना है? सत्रहवां पद है। लर्न टुडे, अच्छा जा रहा है ना, मजा आ रही ना? चलो लर्न कर लो भैया। तो अब हमें पदों की संख्या पता चल गई, यानी पहला पद भी पता चल गया, अंतिम पद भी पता चल गया, पदों की संख्या भी पता हो गई। तो ये सूत्र चुपके से लगा देंगे बिना शोरगुल के। पहला अंतिम बटा दो, पदों की संख्या सत्रह, सत्रह मतलब खतरा। चलो इनको जोड़ोगे one eighty eight upon two into seventeen, दो से काट दो, दो नौ अठारह, दो चौका यानी नाइन्टी फोर इंटू सेवनटीन, सत्रह चौका अड़सठ, हासिल आया छः, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन और छः, बड़े भाई एक सौ तिरपन पाँच एक सौ अट्ठावन यानी एक सौ उनसठ। लिख लो, ये आंसर आ गया। आरती अवस्थी जी बिल्कुल नहीं है आज, आज सैटरडे है, शनिवार रात को वैसे भी कुछ लोगों को नींद नहीं आती तो रात में पढ़ेंगे ना, क्या करना है आज। कैमरा बड़ा गंदा हो गया, इसको मुझे धुलना है कल बाल्टी में भिगो के, और कपड़ा भिगो के रखा आठ दिन से, कलर वलर छूट गया उसका, अभी नहीं धुला। आपको पता है एक बड़ी विचित्र बात बताऊं मैं, कभी कभी ना मैं अपने कपड़े भिगो देता हूं धुलने के लिए, जब चार पाँच छः दिन हो जाते हैं ना तो फेंकने पड़ने लायक हो जाते हैं। वैसे मैं बहुत अलग तरह का आदमी हूँ, फेंकता नहीं हूँ भले कलर ना रहे उसमें। ऐसा मत सोचना कि मैं फेंक देता हूँ उसे, फिर मैं उसे सुखाता भी हूँ पंद्रह दिन तक। चलो ये हो गया, लिख लीजिए इसको जल्दी से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन अब थोड़ा सा अलग लिखिए। सौ और तीन सौ के बीच तीन के सभी गुणज का योग बताइए। सौ और तीन सौ के बीच, अब ये सब मिटा दे रहा हूं सूत्र उत्तर। क्वेश्चन लिखो भाई, लिखो। सौ और तीन सौ के बीच तीन के सभी गुणज का योग बताइए।
दिख तो रहा है ना? देखिए 100 और 300 के बीच कह रहा है, यहां पे समझो साथी मेरे, 100 और 300 के बीच, यानी ये एक ट्रैक है जहां पर 100 से स्टार्ट करना है और 300 पे खत्म करना है। तीन का गुणज का मतलब ये कि वो नंबर जो तीन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। हम्म तो 100 के बाद ऐसी कौन सी गिनती है जो तीन से कट जाएगी मेरे भाई बताओ तो? 100 के बाद कौन सी पहली गिनती है जो तीन से कट जाएगी? देखो सुनो, सीधा सा बात है, वो संख्या जिसके अंकों का योग तीन से कट जाए वो पूरा पूरा तीन से कट जाती है। ये विभाज्यता नियम में पढ़े हो। इनको जोड़ोगे तो दो आएगा, यानी 101 तीन से नहीं कटेगा। इनको जोड़ोगे अंकों को तो तीन आएगा, यानी पहली संख्या होगी मेरे भाई 102। पहला गुणज क्या है? 102। इस तरह से तीन तीन के अंतराल पे सारे गुणज बन जाएंगे। ये dot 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 last में जाओगे 300 के पहले तो दो सौ सत्तानवे आएगा जो तीन से कटेगा। सौरभ समझ में आ रहा है? देखो ये जीरो लेवल वाली क्लास नहीं है, आज जो ये चल रही है अभी SUPER TET की क्लास है जो रात आठ बजे होती रोज। आज ये क्लास थोड़ा खिसका दी गई नौ बजे। चलिए ये नंबर हो गए आपके। अब तरीका तो वही लगाना जो पहले से हो रहा था। क्या इसमें कोई बताएगा टोटल कितने नंबर हैं, पदों की संख्या कितनी है भैया बोलो ना? कितने ऐसी गिनती हैं सौ और तीन सौ के बीच जो तीन का मतलब तीन से कट जाएंगी, या बोले तो तीन का गुणज होंगी या तीन का मल्टीपल होंगी। देखो इधर समझो, हम क्या करेंगे, योग बराबर लिखेंगे प्रथम पद यानी 102, अंतिम पद मतलब 297 अपान टू। लेकिन यहां पर मामला फंस रहा है, कुल पद कितने हैं? स्टार्ट तो 102 से हो रहा है और खत्म दो सौ सत्तानबे पर हो रहा है, तो कुल पद के लिए क्या करोगे, इसमें से इसको घटा लोगे मेरे भाई, जैसे अभी जो सूत्र पढ़े हो वही, n बराबर d minus A upon two plus one से निकालोगे। लो निकाले देता हूं, अभी ये सूत्र मैं बताया हूं कैसे आया था।
Two nine seven one zero two upon two plus one. इसमें से घटा लो, सात में से दो गया पाँच, नौ में से ज़ीरो गया नौ, एक सौ पंचानबे बटा दो धन एक। कुछ मुझे लोचा लग रहा है, इसमें गड़बड़ जा रहा है का? घटा के देखो भाई तो। आ, सही घटाया हूँ क्या मैं? हम्म? देखो सही घटाया हूँ कि नहीं, पहले छोड़ो। सात में से दो गया पाँच, नौ में से ज़ीरो गया तो नौ, दो में से एक गया एक, ठीक है। ये दो से कटेगा क्या? कटेगा ही नहीं यार, ये दशमलव दशमलव में आएगा मुझे लग रहा है। क्या है को यहाँ अटक गया? एक मिनट, यहाँ फिर तो मिस्टेक कर रहा है का? नहीं, सही तो जा रहा है। यहाँ पर ना भैया सार्वांतर से भाग देते हैं मेरे भाई, एक मिनट सुनो। यहाँ पर सूत्र में जो मैंने किया ना, ये सॉरी ये डी नहीं रहेगा, ये यल रहता है। यहाँ पे डी रहता है, ये सूत्र बना था ना, सूत्र में तो गड़बड़ कर दिए थे, मिस्टेक मार दिए थे। डी क्या है? सार्वांतर होता है, कॉमन डिफरेंस, ठीक है। तो इसमें जो कॉमन डिफरेंस है वो तीन का है, कितना है? तीन का है, तो ये तीन आएगा। अबे तीन का काहे है भाई, देखो इधर समझो, क्योंकि 105 से 102 घटाओगे तो तीन आएगा, 108 से जब तुम 105 घटाओगे तब भी तीन आएगा, यानी जो कॉमन डिफरेंस है तीन का है। काटो तीन से, तीन छंग अठारह, तीन पचे पंद्रह, पैंसठ और एक छाछठ, सिक्सटी सिक्स आएगा। सोनाली वर्मा, आ रहा समझ में? काहे को मिटा दिया इसको फालतू का, चलो इसको लिख लेना। तो कुल पद कितने आए? कुल पद कितने आए? प्रथम पद, अंतिम पद इंटू कुल पद, मतलब सिक्सटी सिक्स, नौ नौ। भाई इनको जोड़ोगे ना, सही जोड़ रहा हूं मैं, क्या क्या कर देता हूं कुछ पता नहीं चलता मुझे। सही जा रहा है। ये सात दो नौ, नौ में जीरो जोड़ोगे नौ, आ, ये तीन इंटू थर्टी थ्री, इनको आप मल्टीपल करोगे तो तेरह हजार समथिंग आएगा। कर लो तेरह हजार एक सौ सड़सठ। जोड़ घटाना गुणा भाग आपको आना चाहिए कैलकुलेशन, अगर नहीं आता है कि ये कैसे आया ना, तो आप PVR स्टडी ऐप में जाके जीरो लेवल वाला पहले ज्वाइन करिए, बिल्कुल शून्य से शिखर तक सिखाया जाता है, क्योंकि वहां पर हम जोड़ घटाना गुणा भाग सिखाते हैं, यहाँ पे नहीं।
सबको समझ में आ रहा है? किसी को एनी डाउट? लिख लीजिए जल्दी से और बोलिए हाँ समझ में आया तो सेशन को लाइक करिए, ईमानदारी से लाइक करिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। जितने भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ये क्वेश्चन हो चुका है। अगला एक और भी क्वेश्चन है इसी तरह का, दो, दो सौ और दो हजार के बीच उन सभी संख्याओं का योग बताइए जो ग्यारह से पूर्णतः विभाज्य हैं। क्वेश्चन लिखो मेरे भाई, लिखो। दो सौ और दो हजार के बीच उन सभी संख्याओं का, दिख रहा है यहां तक, जो ग्यारह से कंप्लीटली डिविजिबल हैं। देखो इसमें थोड़ा सा लोचा है, मतलब समझ रहे हो, लोचा का मतलब बाद में सीखोगे, अभी पढ़ो पहले। ये कह रहा है कि दो सौ, यहां दो सौ से स्टार्ट करना है और लास्ट डिजिट जो है वो दो हज़ार होना चाहिए। इनके बीच वो संख्याएं जो ग्यारह से कंप्लीटली डिविजिबल हैं उनका योग कैसे फाइंड करोगे? तो पहले तो ये बताओ सभी ईमानदारी से जल्दी से फट से बताओ कि दो सौ के बाद कौन सी ऐसी संख्या है जो ग्यारह से कटेगी। ईमानदारी से बताइए, ऐसे बैठे से काम नहीं चलेगा, कोशिश करना पड़ता है, यही जिंदगी है, समझ रहे हैं ना, यही जिंदगी है। भूखा पेट, खाली जेब और झूठा प्रेम इंसान को बहुत कुछ सिखाता है। अगर इसमें से आपको भी कुछ मिला है तो बड़े भाग्यशाली हैं, हमें तो लगभग सब मिल चुका है इसमें तीनों।
हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। मिथिलेश थोड़ा सा गलत है। मिथिलेश जी 208 11 से कैसे कटेगा पहले ये बताओ। 11 से भाग करोगे 98 आएगा ना, 208 नहीं 209। विपिन थोड़ा और पीछे, 209 वो पहली संख्या है मेरे भाई, और उसके बाद 220, फिर 231, फिर 242, ये dot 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 dot, last में आएगा आपका 1991। इसको थोड़ा और इधर खिसका लो, जगह है। ये लास्ट वाली संख्या है जो 11 से कटेगी। 1991 के बाद कोई ऐसी नंबर नहीं है 2000 के बीच में कि जो 11 से कटे, यही है। ठीक है, अब ये आपका सीरीज बन गया। यहां से आप देखो तो डी का मान आपको मिल गया 11, ए का मान मिल गया 209, लास्ट वाला पद एल का मान 1991, और कुल पद निकालना है तो आप वो तरीका लगा लोगे जो मैंने बताया था। रमेश आ रहा कुछ समझ में? चलो देखो भाई, यहां से एन का मान निकाल लो साइड में। एन बराबर L minus A upon D plus one, one nine nine one दो सौ नौ बटा ग्यारह धन एक। इसमें से इसको घटाओ पहले, सत्रह सौ बयासी के लगभग आएगा। ग्यारह से भाग करके एक जोड़ो, ग्यारह एक कम ग्यारह, अड़सठ, ग्यारह छक्का छाछठ, बच गया दो, ग्यारह दूना बाईस, एक सौ तिरसठ आएगा क्या? नहीं यार कुछ गड़बड़ जा रहा है, ढेर सारा गड़बड़ हो रहा है। एक मिनट रुको, इसमें कुछ गड़बड़ जा रहा है मुझे लग रहा है, क्या कि सही जा रहा है? कॉमन डिफरेंस से भाग देते हैं, मतलब ग्यारह से, ग्यारह कम ग्यारह, अड़सठ, ग्यारह छक्का छाछठ, दो बचा ग्यारह दूना बाईस, सही है, बिल्कुल सही है। तो एक सौ तिरसठ आ गया, ये टोटल पद एक सौ तिरसठ है। योग पहला पद अंतिम पद बटे दो गुणे कुल पद। सोनाली वर्मा, सोनम विश्वकर्मा, विपिन, अंकुर, मोहित सिंह, सूरज, आ रहा है ना सबको? इनको जोड़ लेंगे आप, नौ में एक जोड़ोगे दस। अब भाई देखो इसमें नौ ले आओगे तो ये पूरा पूरा दो हजार हो जाएगा, और ये दो सौ है मतलब आ जाएगा बाईस सौ।
गलत ना करो। दो से काटोगे ग्यारह सौ। ग्यारह सौ गुणा एक सौ तिरसठ। इसका मल्टीपल तो आप कर ही ले जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। भाई दोनों ज़ीरो उतार लीजिए। ग्यारह तिहाई तैंतीस, हासिल तीन, और ग्यारह छक्का छाछठ तीन, उनहत्तर हासिल छः, ग्यारह कम ग्यारह ग्यारह छः सत्रह, एक लाख उनासी हज़ार तीन सौ। भाई नंबर भी तो लंबा था। इसमें कहीं कैलकुलेशन में मिस्टेक है तो बताइए। रूल जो बताया वो सही बताया। कहीं जोड़ घटाना गुड़ा भाग में छोटा मोटा इधर का उधर होगा तो आप उसे ध्यान दीजिए, वैसे हमारे हिसाब से कहीं नहीं है। नोट करिए, जल्दी लिखिए, बहुत जल्दी करें, किसी को ना समझ में आया तो बोलो। सबको समझ में आया ना? आया ना मेरे भाई, सभी को आया। तो साथियों आज ये क्लास यहीं पे एंड होगी, आज का टाइम ओवर होता है। ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू. मिलते हैं अगली क्लास में, आपका इंतजार रहेगा, आइएगा जरूर, जाइएगा नहीं। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और ये उम्मीद ना खोने पाई मेरी भाई तो सब कुछ मिलेगा जिंदगी में जो आपने चाहा है, लेकिन उम्मीद बना के रखना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.